Hello everyone, wishing you very warm welcome. जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आज का जो सेशन है वो है Bsc Nursing part second year medical surgical nursing first MSN first का इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के जो आपके लिए लेकर के आया हूँ मैं। आपने काफ़ी मैसेजेस करे थे कि सर सेकंड ईयर के लिए हमें क्वेश्चंस प्रोवाइड करवाए जाए, तो कुछ अच्छे क्वेश्चंस हैं और वो भी Chapter वाइज, आपको Chapter वाइज मैं प्रोवाइड करवा रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे डिसऑर्डर्स हैं आपके MSN फर्स्ट में, बहुत सारे हैं, सारे अब एग्जाम के टाइम पे हो नहीं सकते, बड़े क्वेश्चंस भी आएंगे, शॉर्ट नोट्स के अंदर भी आपके लिए क्वेश्चन रखे गए हैं। तो बेशक अगर आपके पास थोड़ा बहुत टाइम अब बचा हुआ है तो आप इन <coughs> टाइम के दौरान इन क्वेश्चंस को एक बार हल्का फुल्का देख करके जरूर जाएंगे कि इनमें से हमें कौन सा नहीं आता है, जो नहीं आता है उसको बहुत अच्छा पढ़ के जाएंगे। कोशिश रहेगी कि इनमें से क्वेश्चंस आ जाए, बट फिर भी डिपेंडेंसी तो वैसे भी आप नहीं रख सकते क्योंकि एग्जाम का टाइम बहुत पास में है। बस एक बार देख लीजिए कि आपको इनमें से कौन से क्वेश्चन आते हैं और कौन से नहीं आते हैं। जो नहीं आते हैं उनको फिर पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए क्योंकि बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं, इस बार आने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। जैसा कि पूरा एक बार नोटिफाई कर लिया गया है कि पीछे के पेपर्स में कौन से क्वेश्चंस आए हैं, कौन से रिपीट हो रहे हैं, उसी के बेसिस पे ये पैटर्न तैयार होता है। आप एक बार जरा चेक कर लें और उसके अकॉर्डिंग अपनी तैयारी को ज़बरदस्त बना लें। सर आ, सामने स्क्रीन पे है most important question medical surgical nursing first, adult including geriatric first, इस नाम से भी आजकल जाना जाता है MSN फर्स्ट को, और आरयूएचएस एग्जाम 2024। Let's start. तो सबसे पहले आपके सामने स्क्रीन पे क्वेश्चन दिया गया है ब्लड एंड सीवीएस। ब्लड और <coughs> सॉरी सीवीएस वाले Chapter में से आपको क्या पढ़ना है। ब्लड और सीवीएस वाले Chapter में से देखो एंजाइना पेक्टोरिस, ये तो वैसे ही बहुत हर हर साल इंपॉर्टेंट रहता है, हर साल इंपॉर्टेंट रहता है कि एंजाइना पेक्टोरिस और मायोकार्डियल इंफार्क्शन, इन दोनों में से एक के आने की संभावनाएं बनी रहती है। I hope कि आपने ये दोनों ही पढ़ लिए होंगे। और सीपीआर पे शॉर्ट नोट्स आ सकता है। कार्डियोजेनिक शॉक क्या होता है? देखो बच्चे, शॉक पे क्वेश्चन बनता है, शॉक पे क्वेश्चन कई बार आए हुए हैं। शॉक क्या होता है, इसके टाइप्स बताओ। उसमें एक टाइप है कार्डियोजेनिक शॉक। अगर कार्डियोवास्कुलर से क्वेश्चन उठता है तो फिर कार्डियोजेनिक शॉक पे क्वेश्चन बनना तय है। तो आप अल्टीमेटली इस शॉक को पढ़ लेंगे क्या होता है इसमें। एनीमिया और थैलेसीमिया, ब्लड वाले Chapter में से एनीमिया पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है या थैलेसीमिया पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सिकल सेल एनीमिया पे क्वेश्चन आया हुआ है, आपने पढ़ भी लिया होगा, बहुत आसान भी होता है वो। आप यहां लिख सकते हैं सिकल सेल एनीमिया, ये भी क्वेश्चन बन सकता है, बट फिर भी इस बार के लिए एनीमिया और थैलेसीमिया ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप बेहतर करके जाएंगे। ठीक है बच्चे, रेस्पिरेटरी सिस्टम में हमें क्या पढ़ना चाहिए, इस पे लिखा हुआ है बच्चे COPD, chronic obstructive pulmonary disease, आपने एम्फाइसीमा, ब्रोंकाइटिस पढ़े होंगे।
प्लूरल इफ्यूजन बन सकता है। और दो क्वेश्चन लिखे गए हैं जो शॉर्ट नोट्स के लिए हैं, एटेलेक्टेसिस एंड पल्मोनरी एम्बोलिज्म। एक क्वेश्चन इसमें से रेस्पिरेटरी से आना तय है, एक बड़ा क्वेश्चन भी रेस्पिरेटरी से इस बार बन सकता है। इन चारों को आप लाइट में नहीं लेंगे, बहुत अच्छा करेंगे, एक बड़ा क्वेश्चन बनने की संभावना है। नेक्स्ट वन, जीआईटी से क्या क्वेश्चन बन सकता है? शॉर्ट नोट्स में आपका अपेंडिक्स बन सकता है, लीवर सिरोसिस एक बड़ा क्वेश्चन बन सकता है, लॉन्ग क्वेश्चन बन सकता है, बड़ा एक कंपलसरी वाला भी बन सकता है। Liver cirrhosis definition, aetiological factor, clinical manifestation, उसके बाद में इसका डायग्नोस्टिक टूल क्या है, डायग्नोस्टिक टूल क्या है इसका, इसके अलावा फिर मेडिकल मैनेजमेंट और अगर सर्जिकल मैनेजमेंट है तो वो भी आपको बताना है। तो ये अल्टीमेटली पूरा बड़ा क्वेश्चन बनता है। इन्फ्लामेटरी बॉल डिजीज, इस पे आपसे शॉर्ट नोट्स पूछा जा सकता है, कोलाइटिस पे क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। पेप्टिक अल्सर, ये भी एक बड़ा क्वेश्चन बन सकता है। तो इन दोनों में से एक बड़ा क्वेश्चन बनने की संभावना है लीवर सिरोसिस और पेप्टिक अल्सर में से। तो आप जीआईटी को बिल्कुल भी अनदेखा ना करें, इसको बहुत सीरियसली लेकर के इसके सारे जो मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं शॉर्ट नोट्स, लॉन्ग क्वेश्चन, ये सब बेहतर करके जाएंगे। पेप्टिक अल्सर तो वैसे भी आपके लिए आसान रहता है क्योंकि हर मास्टर, हर टीचर जब भी आपको पेप्टिक अल्सर पढ़ाता है तो ये कहता है कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है जीआईटी में से। ठीक है बच्चे, जेनाइटो यूरिनरी सिस्टम, इसमें से फिर हम क्या पढ़े सर? इसमें से आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट शॉर्ट नोट्स बनता है नेफ्रोटिक सिंड्रोम। अच्छा क्वेश्चन बनता है नेफ्रोटिक सिंड्रोम पे। Acute renal failure and chronic renal failure, कुछ भी पूछा जा सकता है रीनल फेलियर पे। रीनल फेलियर पे बड़ा क्वेश्चन बन सकता है, मैं यहां पे लिख देता हूं लॉन्ग क्वेश्चन, ये बड़ा क्वेश्चन बन सकता है। डायलिसिस शॉर्ट नोट्स पूछा जा सकता है। Benign prostatic hypertrophy BPH question, BPH पे क्वेश्चन आ सकता है। तो आप ये सारे अच्छे क्वेश्चंस कर लेंगे जेनाइटो यूरिनरी सिस्टम में से। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें अगली स्लाइड पे, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में अगेन बीपीएच आ चुका है, वो मैंने पहले ही कहा है कि बीपीएच पे क्वेश्चन बन सकता है, तो बीपीएच बहुत अच्छा करेंगे। प्रोस्टेट ग्लैंड की हाइपरप्लेसिया, हाइपरट्रोफी, हाइपोस्पाडियासिस, इस पे क्वेश्चन बनने की संभावना कम है, ज्यादा जोर मत देना, पूछे जाने की संभावना बहुत कम है, ज्यादा टाइम वेस्ट मत करना इस पे। एंडोक्राइन सिस्टम, एंडोक्राइन सिस्टम में डायबिटीज मेलाइटस और हाइपरथायरॉयडिज्म, ये दो क्वेश्चन ऐसे हैं जिन पे बड़ा क्वेश्चन बनता है, जिसमें चांस की बात है कि डायबिटिक या डायबिटीज मेलाइटस और इंसिपिडस, इसमें से कोई एक आ जाए। डायबिटीज मेलाइटस की संभावनाएं पूरी पूरी है। इंसुलिन डिपेंडेंट क्या है, नॉन इंसुलिन डिपेंडेंट क्या होता है, पूरा डिटेल में आपको लिखना है। नेक्स्ट वन, इस एंडोक्राइन सिस्टम में एक चीज और है वो जो मैं लिख देता हूं यहां पे आपके लिए स्पेशल अलग से। एक बच्चा इंसुलिन पे सीधा शॉर्ट नोट्स पूछा जा सकता है, इंसुलिन पे या इंसुलिन की थेरेपी पे क्वेश्चन आ सकता है कि इंसुलिन थेरेपी क्या होती है, कैसे करते हैं इंसुलिन थेरेपी, इस पे क्वेश्चन आ सकता है। इंसुलिन का कॉम्प्लिकेशन पूछा जा सकता है, इंसुलिन कॉम्प्लिकेशन, जब आप डायबिटीज मेलाइटस पढ़ते हैं तो इंसुलिन के बारे में आपको पढ़ना पड़ता है। इंसुलिन क्या होता है, प्री प्रो इंसुलिन क्या होता है, प्रो इंसुलिन क्या होता है, इंसुलिन की स्ट्रक्चर कैसी होती है, उसमें अल्फा चेन क्या काम करती है, बीटा चेन क्या काम करती है, सी पेप्टाइड चेन ये क्या काम करती है। यहाँ पे ये इंसुलिन की पूरी स्ट्रक्चर आपको डिटेल में लिख के <coughs> आनी हो सकती है। तो बेसिक तौर पे ध्यान देंगे, इंसुलिन पे क्वेश्चन शॉर्ट नोट्स बन सकता है बच्चे। इंसुलिन के तीनों पोर्शन आप बहुत अच्छा पढ़ेंगे, यहाँ नहीं तो फिर आगे भी बहुत काम आएगा आपके। इंसुलिन थेरेपी क्या है, इंसुलिन के कॉम्प्लिकेशंस क्या होते हैं, राइट बच्चे। इंटेगुमेंट्री सिस्टम स्किन वाले चैप्टर में से हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट रहेगा इस बार के लिए, तो इस बार के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है बेटा सोरियासिस, डर्मेटाइटिस और बर्न। ये डर्मेटाइटिस और बर्न बहुत अच्छा करेंगे आप, बर्न पे क्वेश्चन आया हुआ है पहले भी, आगे भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट वन, देखो मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम में से बड़ा क्वेश्चन आने की संभावना ही नहीं है, शॉर्ट नोट्स के क्वेश्चन डाले जा सकते हैं। पेट डिजीज ये पूछी जा सकती है आपसे, रिहेबिलिटेशन पूछा जा सकता है, एम्पुटेशन क्या होता है, पॉट स्पाइन क्या होता है, इनमें से कोई एक शॉर्ट नोट्स डाल देगा। कई बार ऐसे डाला हुआ भी क्वेश्चन तो खाली नहीं छोड़ के आएंगे आप, चार नंबर का क्वेश्चन बनता है सीधा सीधा, थोड़ा थोड़ा पढ़ के भी जाएंगे तो काम हो जाएगा। ठीक है बच्चे, क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, रिहेबिलिटेशन, एम्पुटेशन, पॉट डिजीज। इसके अलावा इम्यूनोलॉजिकल प्रॉब्लम्स, एचआईवी एड्स पे क्वेश्चन बन सकता है भाई, स्टैंडर्ड सेफ्टी प्रिकॉशंस पे शॉर्ट नोट्स आ सकता है, उस पर रोल ऑफ नर्स बताने हो सकते हैं आपको। इसके अलावा नेशनल एड्स कंट्रोल प्रोग्राम, इस पे क्वेश्चन बन सकता है। तो ये कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपके सामने लिखे गए हैं, अगर आप तैयारी कर रहे हो तो एक बार इन क्वेश्चंस को जरूर देख लें। ठीक है बच्चे, इनमें से कोई भी क्वेश्चन ऐसा मत करके जाना कि आप पढ़ के नहीं गए हो, थोड़ा बहुत जरूर उनके बारे में सोच के जाना। नेक्स्ट वन, अदर क्वेश्चन जो शॉर्ट नोट्स में कई बार डाल दिए जाते हैं, जो हमारे मार्क्स कम कर देते हैं, उसमें से मैं उठा के लेके आया हूँ कुछ, जैसे ट्यूबरक्लोसिस डाल सकता है वो, येलो फीवर क्या होता है, मेनिंजाइटिस, वैसे तो थर्ड ईयर का पार्ट है नर्वस सिस्टम में, बट फिर भी आपके लिए मेनिंजाइटिस कम्युनिकेबल वाले हिस्से में डाला जा सकता है। हेपेटाइटिस ए क्या होता है, सीपीआर पे क्वेश्चन, और पेन मैनेजमेंट कैसे करते हैं, शॉक एंड टाइप, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। इस पूरे पेज में से आपको शायद में भी एक या दो क्वेश्चन देखने को मिल जाए इस बार के पेपर में, तो बेटा खाली नहीं छोड़ के आना। जिन बच्चों के एग्जाम है मेडिकल सर्जिकल के, ये पेज बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बिल्कुल रफली मत समझना कि अदर लिख दिया तो रफली हो गया, आ सकते हैं क्वेश्चन इसमें से। नेबुलाइजेशन पूछा जा सकता है, oxygen therapy no doubt fundamental का पार्ट है, बट आपके MSN में भी ये दिया हुआ है, आपके पूरे टॉपिक को कवर करता हुआ। तो अदर क्वेश्चन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये जो लास्ट लाइन आप मेरे से सुन रहे हैं ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बेसिक सही है, आपको आना ही चाहिए। सिलेबस बहुत बड़ा है मेडिकल सर्जिकल फर्स्ट का, बट इन क्वेश्चंस को लास्ट मोमेंट पे बच्चा पढ़ के जरूर जाना, ताकि ऐसा कोई नाम ना हो जो आपने कभी सुना नहीं हो, कल को एग्जाम में आ जाता है।
पोर्ट स्पाइन आपने कभी सुना ही नहीं हो तो बेटा इसलिए कह रहा हूँ कि थोड़ा बहुत पढ़ के चले जाना ताकि आपके अच्छे मार्क्स, अच्छा स्कोर आप गेन कर पाएँ। ठीक है बच्चे, तो ये कुछ बेसिक बेसिक <laughs> जो क्वेश्चंस है आपके सामने थे आज के सेशन में, और अच्छी तैयारी कीजिए। ऑल द बेस्ट बच्चा लोग। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, ये सारे क्वेश्चंस अपने उन दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिए जिन्होंने साल भर बिल्कुल पढ़ाई नहीं की है। वो ये सोच रहे हैं कि देखा जाएगा जैसा होगा। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। बहुत बढ़िया से लॉन्ग क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, डिटेल में सारी बातें लिखनी होती है। जो मेन जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है, जैसे मान लीजिए क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन किसी डिसऑर्डर का लिख रहे हैं तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो साइन और सिम्टम है वो जरूर लिखें, वरना बच्चा सबसे पहले तीन शब्द पहले लिखता है, नोजिया, वोमिटिंग, फीवर, हर बीमारी में ये टिका देता है। तो बेटा ये है नो डाउट किसी भी इंफेक्शन के ये आपके क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन बनते हैं, पर क्या यही बनते हैं? क्या एक ऐसा सिम्टम नहीं होता जिसकी वजह से डॉक्टर पहचान लेता है कि ये बीमारी होगी है इसको? तो ऐसे सिम्टम भी आपको लेकर के आने हैं, इसी के अकॉर्डिंग आपको अंदाजा लगाना है। कोई पर्टिकुलर परफेक्ट साइन होता होगा, उसके अकॉर्डिंग आपको काम <laughs> करना है। ठीक है बच्चे, बहुत बढ़िया होगा आपका पेपर। ऑल द बेस्ट, बने रहिए, जुड़े रहिए, शेयर करते रहिए। Thank you, thank you to all, bless you बच्चे।